सब्सक्राइब दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं नियुज लाइव में दोस्तों बात करें तो उत्रपरदेश में अगामी बिधान सभाज चुनाव को लेकर शरगर्मिया तेज हो गई है और इसको लेकर तवाम नेता अपने अपोजिशन पर लागतार निशाना साते नजर आ रहे हैं और इसमें से सबसे जादा अगर चर्चा किसी राजनेता की हो रही है तो वह रही है बात करें तो कुछ दिर पहले आपको याद होगा कि उम्परकास राजभर ने जेल में मुक्स्तार अन्षारी से मुलाकात किया था उम्परकास राजभर ने ये भी कहा कि मुक्स्तार अन्षारी को मसीहा बदाया राजभर ने कहा था कि उनकी पार्टी ना सिर्फ मुक्स्तार अन्षारी बलके उनकी परिवार के किसी भी सदस्य को टिकट दने के लिए तैयार है वे जहां से चुनाव लड़ना चाहें उन्हें टिकट देकर चुनाव लड़ाएंगे माफिया होते तो जनता क्यों वोड़ देती उन्होंने राजभर ने कहा कि मुक्स्तार जनता के वोड़ से चुनाव जिते हैं अगर वे माफिया होते तो लोग वोड़ क्यों देते इसनादे मुक्स्तार अन्षारे गरीबों का मसीहा है उन्होंने कहा कि जहां तक जेल में बंध होने का सवाल है तो किसी पर भी केस दर्ज हो उसे जेल जाना पड़ेगा लेकिन उन्हें अभी तक सजा नहीं हुई है उंपरकास राजबर ने कहा कि मायावती कभी मुक्षतार अंतारिश को भी मासिया कहती थी लेकिन आज कह रही है माफिया उपरकास राजबर ने कहा कि मायावती के कहने से कोई माफिया नहीं हो जाएगा मुक्तार और उनके परिवार को टिकट देनी के सवाल के जबाब में ओपी राजबने कहा कि हमारे मुर्षे में जो लोग आएंगी उन सभी का स्वागत है और मुक्तार का भी स्वागत है अगले साल होने वाले बिदार्शमच चुनाओं के लिए उंपरकास राजभर की पार्टी शुहल्दे भारते समझ पार्टी ने समाजबादी पार्टी के साथ गड़ बंदन का एलान कर दिया है हाल ही में अखले स्यादों ने कहा था कि उन्होंने राजभर पर भरोशा है जल्द ही दोनों पार्टी के बेच सीटों को लेकर भी फैसला हो जाएगा जिसको लेकर मुलकात के बाद मुक्तार अनसारे से उन परकास राजभर पर अपोरिशन पार्टी भी हाभी हो रही है और लगादार उनको लेकर अलग-अलग बयान भी दे रही है आपकी क्या रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए निव्स्रूम से निव्सलाइब करबाद